थालो फ्रेंट्स मैं अनामिका मेरे कीचन में आप सब्ही खश्वागत है आज मैं जीरा राईस की रेस्पी कर आएं हूँ इसे बनाना बहुत ही आशान है और होदी है देश्टी होता है तो फ्रेंड़्स इस रेस्पी को आप ज़रो ज्रू त्रय कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कॉमेट करना मत भूलिए, तो चलिए हम जीरा राइस बनाना शुरू करते हैं जीरा राइस बनाने के लिए हमने जो इंग्रिडेश लिया है वो है एक ग्लाश बास्मेदी राइस यानि कि ये दावत बास्मेदी राइस है जरूरत के अनुशार नमक, जीरा, एक निम्बू और एक बड़ा चमच देशी घी जरूरत के अनुशार हम पाने यूज करेंगे सबसे पहले हम एक बड़ा सा बॉल में राइस देंगे राइस को हम दो से तीन बार अच्छे से वास कर लेंगे राइस को हमने अच्छे से धूगे, राइस को हमने अच्छे से वास कर लिया है अब राइस डूगने लाइक पानी में हम इसे छोड़ देंगे और इसे हम पांच से छे मिनट तक फूलने देंगे इससे राइस जल्दी पत कर लिए चावल फूल चुका है अब हम इसे एस्टेन कर लेंगे, तो हम इसे एक ज़ड़नी में ऐसे छान लेंगे, राईश को हमने एस्टेन कर लिया, अब हम गैस के तरफ चलेंगे, तो गैस पे हमने ऐसा एक भगोना ले लिया है, गैस को आउन कर लेंगे, और इसमें हम डालेंगे देसी घी, तो यहाँ पे हम एक बड़ा चमस देशी घी डालेंगे घी को हम अच्छे से गरम होने देंगे घी मेल्ट हो चुका है अब हम इसमें जीरा डालेंगे तो यह जीरा राइस है तो जीरा का मात्रा थोड़ा सा हम जारा डालेंगे जीरा को हम चलगने देंगे और इसमें हम एकेंट किया हुआ राइस डाल देंगे घी के साथ हम राइस को 2-3 मिनट तक भून लेंगे राइस पे घी की अच्छी सी कोटिंग हो जानी चाहिए राइस को हमने घी के साथ अच्छी से भून लिया है तो यहाँ पे हम जिस ग्लास से राइस दिया था उसी ग्लास से दो ग्लास पानी डालेंगे क्योंकि एक ग्लास चावल की दिये दो ग्लास पानी परहिट होता है दो ग्लास हम पानी डालेंगे अच्छी से चावल को हीक्स कर लेंगे अब हम गैस का फ्लेम तेज करके सावल को उबलने देंगे पहली उबाल तेज फ्लेम पे आनी चाहिए अब हम इसमें निम्बू डालेंगे तो एक निम्बू को हमने दो तिसमें कर दिया है और इसमें रश डाल देंगे निम्बू का रश डालने से टेश्ट तो बढ़ियां आता ही है राइस जो है बहुत ही टेश्टी होती है तो हम इसमें एक निम्बू का रश डाल देंगे इसे भी हम मिक्स कर लेंगे निम्बू को हमने मिक्स कर लिया है अब हम इसमें टेश्ट के अनुशार नमक डालेंगे जीदा राइस बनाना बहुत ही आशान है और इसका टेश्ट बहुत ही बढ़ियां लगता है तो हम इसे 2-3 मिनट तक तेश फ्लेम पे उबा लेंगे चावल को हमने तेश फ्लेम पे 3-4 मिनट तक उबलने दिया है अब हम फ्लेम स्लो कर लेंगे और एक ढखकन से इसे कभर करके 5-7 मिनट और पकाके हम सेख करेंगे चलिए अब हम राइश को एक बार चेक कर लेते हैं तो हम धीरे से ढखकन को हटा लेंगे और एक चमच की मदद से हम चेक करेंगे पानी अपना शुक चुका है अब हम एक राइश को निकालेंगे और हंथेरी से ऐसे प्रेस करके चेक कर लेंगे तो आप देख सकते हैं राइश जो है अच्छे से पक चुकी है अब हम गयस के फ्रेम को आफ कर लेंगे और कभर करके एक से दो मिनट तक और छोड़ देंगे फिर हम सर्व करेंगे चलिए अब हम जीरा राइश सर्व कर लेते हैं आप देख सकते हैं कितना बढ़ियां एक एक दाना खिला खिला अपना राइश तयार हुआ है और खाने में इसका टेश्ट का क्या कहना तो चलिए हम इसे प्लेट में निकाल रहे हैं अब हमें धनिया पता से गार्डेसिंग कर लेंगे जीरा राइश बनकर तयार है इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेश्टी होता है तो फ्रेंड्स इस रेश्टी को आप जरूर ट्राइ कीजिएगा अगर आज की मेरी राइश रेश्टी आपको अच्छी नहीं है तो मेरी सेनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए धन्यवाद